कि दोस्तों आज हम बता रहे हैं कि हो मेट आटा चक्खी यह जो आटा चक्खी है तीन एच्पी की इंडेक्स मोटर है और चक्खी लोड नहीं ले रही चालू हो जाती और चालू करने के बाद थोड़ा घुम दी और फिर वापस बंद होती ऊखए तो इसके क्या प्रॉबलम में यह जो आटा चक्खी है इसके बारे में विड़ो बना है क्यों यह जो प्रॉबलम आ कुछ क्ल़बलम होते हैं और क्लूबलम आता है कि सेंशर शूलूशन के बारे में कहले सब 3-4 h नहीं बनाया था जब हमें प्रॉब्लम हमने सोचा कि वे ऐसे प्रॉब्लम जिसके गर मैं आटा चक्किए उनको भी आते होंगे और ज़र और साइट में होंगी तो फिर उसके टेक्निशन मिलना मुश्किल होता है फिर काम नहीं होता परेशाइं नहीं हो जाती है जो इदस्तों यह जो आक चक्कि है अब देखो भी इसको यह इसका झांटर है अब जो आसे चालो हैं क्या होता भी I am जालो किया, सब फी है प्राप्लम तो कुछ नहीं है इसके अंदर जो जो उसका ग्रेटर का जो ब्लेड ऐसके पीछे भी कुछ भी तीजे नτί हो कि आपने इसे खोलकर निकाल दी युसामने को खोल आ युसकंद निकाल दिया फिर यह निए फिर भी आ गप को दीए cricket है को जरू जाते है कि अखना एक फिर इस बंदो जाती कि पास्थ अएये बंद होगी करने इसके प्रोबलुम है तो इसमें हमने कंडंशर का प्रोबलुमा निकाला और कंडंश ब्सक्राइट कर दूसरा कर देनी वापस निया लाना और दोवाईरे बटा देनी है करे मेंहरे चुनिपमें कि हमने चेक्ड़िक में वेदीरना यह तो अच्छा था कहीं टूटा फटा नहीं था जला हुआ नहीं था वायर्शट नहीं थी कंडेंसर तो पुरा ओक्य था निकाला चेक करा दोसरा बटा दिया फिर भी प्रॉब्लम से बोलके यह जोए इसका sensor box है को सेंसरबोक्स की वाईरिंग जैक की सेंसरबगा वाईरिंग भी ठीक ताक है लूज कानेक्छन नहीं है पुट सुप मुझा के कर Gemetровщ collection bio level निकाल कर साफ सफई करके next the बिटा दिया और इसमें भी कुछ प्रॉबलम नहीं है कि तो आटा चेक्की होती है अब एक एच्पी कि लो दो फ्रीक्रीड तीन च्पी कि लो तो जिसमें जतने ज्यादा सेंशर है वो चक्की में ज्यादा प्रवब्लम है क्योंगे जो सेंसर जो है तो साल दो साल के बाद खराब हो जाते हैं कि खराब होनी के वज़ा से फिर आटचकी लोडने लेना बार बार ट्रिप होना थोड़ी घुमना फिर बंद हो जाना अभी चालो हो गई अब लोड देने के बाद बंद हो जाते हैं कि मोटर के वाइरिंग चेक की वह भी ठीक ठाक है कि अब इसका अब इसका सेंसर का बोर्ड है इसके अंदर यह एंप पर्वल्म कहीं है और यह वाल्ट मिटर इसके अंदर के प्रॉब्लम है तो हमें जो प्रॉब्लम मिला अब इसके अंपर मिटर के नटों को हमने कर दिया है चेक करने के लिए कि लूज कॉंटक्क के हो जैसे कुछ लोड होकर ट्रीप हो रही क्या हमारे चैनल पर इलग एलेकट्रonda कि फिलेक्ट्रस जूड़े हम अप्लोड करते हैं है और आप लोगों का जो हमारे विडियोग को लाइक करना पसंद करना पिर उस फे कमेंड करना केरें को सस्कुन सब्सक्रा Quinn होना तो हमें भी जो शाहता है कि कुछ बनाएं जिस जो प्रॉब्लम है क्यों कैसे आज कल मार्केट में जो भी हम जो भी हमारे घर में इलक्ट्रोनिक पार्स होते हैं आटाजकी मिक्चर ग्रैंडर यह जो करें तो इसके टेक्रिशन जो वाल है जल्दी दोनिल सिटि में रहते हैं से उनके लिए us Madrid बहुत बढ़े की मुश्किल है क्यों वो मिलते नहीं अगर कोई मिलता है तो उसके चार्जेस भी बहुत ज्यादा होते हैं तो हमने सोचा कि इसके ओपर वीड़ो बनाएं और डाले चोटे-छोटे प्राबलम होते हैं अब घर में थोड़ा भी नौलेज होंगा तो इसको बना सकते हैं और कमेंट करेंगे हमारे कुकी वह हमारे में हमारे पास चीज है इलो टर्निक और इसमें यह प्रॉब्लम है जिसका सलुशन कैसे करें तो उसके उपर वीड़ो बना के जरूर डालेंगे और कमेंट का जवाब भी देंगे कि इसका जो है आटा चकी का जो इसमें अनाज डालते हैं घहूं और यह उसका भांडा है हमने इसको भी खोला था भी इसको खुलने के बाद इसमें भी इसको भी चेकिया कि खुछ वाइरों को भी चेकिया कि कोई वायर कटी-फुटी जली हो गिरे नहीं तो मगर वह सब के लिए से कोई प्रॉब्लम नहीं था कि सब कुछ ठीक ठाक था अब उसको वापस फिटिंग कर दिया कि अब कि अब कि तो यह जो कि अब कि एलेक्ट्रोनिक काम में सबसे अहम चीज है दोस्तों उसके लिए एक टेस्टर होना जरूरी है हिज्टेस्टर अगर आपके पास होंगा या उल्टिमिटर आपके पास होंगा तो उल्ट्रोनिक के काम अप आसानी से कर सकते हैं कि में कि यह सबसे पहले उपर के बटन को बन करते उपर से जो पलक पिन की वायर है उसको निकाल ले निकाल लेने के बाद ही किसी भी इलेक्ट्रोनिक चीज़ को हाथ लगाए अगर हम ऐसे करने जाएंगे तो मुश्पिल और जब पार्ट को क्षी काम करते हैं तो घर में बच्चों को धूर रखे बच्चों को धूर रखे और को में खोलना है और हम ऐसे लगता है कि इसकी जो वायरिंग है तो इसको रख लेना है अब जोब फिटिंग करते हैं तो देखना है कि फोटो में लेक्तर करके उसके सबसे पूसको प्रवाइब इतना है दुसरा कुछ भी नहीं है कि तो हमें इस तरह से अगर हम करेंगे तो सब काम ठाक हूंगे अभी गरेंडर बेट इसको पाइज इसको जो मिक्षर गरेंडर एज्व आटे का इसको रोज सुबा या दो दिन में एक बार से भीना इसको साफ करना क्यों इसके अंदर कुछ कच्रा अटक जाता है या फिर जो कुछ लोग ऐसे जो पिसने के लिए जो कस्टमर लाते हैं उन होगा चाँ एक बातंबन और उसको पहले खरना साफ करना मैं भरली को साफ करते रहें तो खरी तोंड नियुंग तो आघा था णोग। thou तो मैंने क्या मुझा इसके आटां चेक है इसने स्कार बार-बार आ रही तो मेंने इसको इसको क्या रहा आए दो शालू कर देखा तो फीज तरह से चालु हो गई काम ठीक से करने लगी जो आना जाएगी हों उतर उतर ना शुरू हो गए और आभी लोड लेंके ट्रीफ़ना बंद हो गया और भी थीक से काम करने लेगी है अभी जो यह सेंसर यह सेंसर कराब हो गये इसको क्या करा मैंने फिर बाब में निकाल दिया निकाल कर उसको क्यों होगाई भी आभी ठीक से काम कर रही है तो दूस्तों प्रीज एक बार और किटा हूं कि हमारे चैनल को subscribe करे वीडियो को like करे हाओ comment करे और अपने जो भी दोस्त है जिनके घर में इस चक्की है या electronic को पार्ट है उनको इस वीडियो को share करे इससे knowledge भी बढ़ेंगा हमने जो channel को शुरू किया है help करने के लिए दे भाई लोगों की तो उनके हेल्प पे हो जाएंगी चलो फिर नेक्स टूड़ा में मिलते हैं ओके बाई बाई